नमस्ते सभी को, और आज मैं बताने वाला हूँ जो अपनी अंडर 23 टीम है, इसमें किस प्लेयर को कितना पैसा मिलता है ISL में या I-League में। और ये जो सैलरी वाली चीज़ है, ये बताने के पीछे मेरा मकसद ये नहीं है कि पैसा क्या है, ये सब चीज़ नहीं है। मकसद ये है कि उन लोगों तक ये चीज़ बताना कि football में भी पैसा है, आप इसको एज अ करियर चुन सकते हैं। तो जो हमारे यहाँ मेंटेलिटी है ना कि football में पैसा नहीं है या है क्या है, ऐसा सोचते हैं। तो एक तो खासकर उन लोगों के लिए जिनको ये सब चीज़ें नहीं पता है, उनके लिए वीडियो है। और कुछ फैंस को जानने की इच्छा होती है कि सैलरी कितनी होगी हमारे अंडर 23 प्लेयर्स की। तो ये जो सैलरी है, ये मैंने कोई फ़ोन करके नहीं पूछी है उनसे। तो ये जो सैलरी का आंकड़ा है, एक वेबसाइट की रिसर्च के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ। तो जो आंकड़े मुझे मिले हैं उसके अनुसार बता रहा हूँ। तो हो सकता है अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, हो सकता है थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है। और ये जो सैलरी है ये 2020-21 सीजन की है, क्योंकि इस सीजन की सैलरी का आंकड़ा भी ISL शुरू नहीं हुआ है, इसलिए वो अभी नहीं मिल पाएगा। तो पिछले सीजन की जो सैलरी थी वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं फाइनली आपको वो चीज़ बताता हूँ जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं अभी। तो मैं आपको गोलकीपर पोजीशन से स्ट्राइकर पोजीशन तक सबकी सैलरीज बताऊंगा, जो जो भी India अंडर 23 टीम में है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए है धीरज सिंह, जो हमारे मेन गोलकीपर है, वो खेलते हैं एफसी गोवा से ISL में और उनकी सैलरी है पचहत्तर लाख नौ हजार रुपये पर सीजन। तो काफ़ी अच्छी सैलरी इनको, और गोवा ने इनको बहुत महंगा खरीदा भी था। फिर हमारे सेकंड गोलकीपर है जो मोहम्मद नवाज, वो मुंबई सिटी से खेलते हैं और पहले एफसी गोवा से खेलते थे। तो इनकी जो सैलरी है वो है सत्रह लाख सोलह हजार रुपये, तो इनकी बहुत सही सैलरी है। फिर उसके बाद हमारे जो थर्ड गोलकीपर है वो है प्रभु सुखन गिल, तो ये अभी केरला ब्लास्टर्स में खेलते हैं और इनकी सैलरी है सोलह लाख तिरसठ हजार रुपए। फिर उसके बाद हम डिफेंस में जाएंगे तो सबसे पहले आते हैं सुमित राठी, और ये एटी के मोहन बगान से खेलते हैं और इनकी सैलरी है चौबीस लाख चौदह हजार रुपए पर सीजन। उसके बाद है एलेक्स हाजी, जो गोकुलम से खेलते हैं, तो ये रिजर्व टीम से फर्स्ट टीम में प्रमोट हुए, तो इनकी सैलरी का आंकड़ा मुझे पता नहीं और वो मिल भी नहीं पाया मुझे कहीं, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। फिर इसके बाद आगे चलते हैं हम तो नरेंद्र गहलोत, जो जमशेदपुर एफसी से खेलते हैं, इनकी सैलरी है इकतालीस लाख चार हजार रुपये, तो इनकी सैलरी तो बहुत सही है। फिर उसके बाद हमारे खिलाड़ी आते हैं रुईवा होर्मीपम, जो कि केरला ब्लास्टर्स से खेलते हैं और ये पहले पंजाब से खेलते थे, राउंड ग्लास पंजाब से, इस साल ये केरला में आए हैं। इनकी सैलरी जो है वो है सात लाख चौरानवे हजार रुपये। फिर इसके बाद हमारे आशीष राय, जो कि हैदराबाद एफसी से खेलते हैं ISL में, इनकी सैलरी है तैंतीस लाख अस्सी हजार रुपये पर सीजन। फिर इसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी आकाश मिश्रा, जो हैदराबाद एफसी से खेलते हैं और इनकी सैलरी है उनचालीस लाख उनचास हजार रुपये पर सीजन। फिर उसके बाद हम चलेंगे मिडफील्ड पोजीशन में, तो आते हैं दीपक टांगरी, जो कि एटी के मोहन बगान में खेलते हैं और पहले चेन्नईयन में थे, तो इनकी सैलरी है चौदह लाख इक्कीस हजार रुपये पर सीजन। उसके बाद हमारे खिलाड़ी आते हैं कोमल थाटल, जो कि अभी जमशेदपुर एफसी में आ चुके हैं और इनकी सैलरी का आंकड़ा मुझे मिल नहीं पाया, तो इसके लिए मैं बहुत ही माफ़ी चाहूँगा। फिर उसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी आते हैं प्रिंसटन रेबेलो, जो कि गोवा से खेलते हैं और इनकी सैलरी है बाईस लाख इक्यानवे हजार रुपए। फिर उसके बाद हमारे खिलाड़ी है अमरजीत सिंह, जो कि ईस्ट बंगाल में खेलते हैं और इनकी सैलरी है छप्पन लाख इकसठ हजार रुपए। फिर इसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी है ब्रेस मिरांडा, जो कि चर्चिल ब्रदर्स से I-League में खेलते हैं और इनकी सैलरी है सात लाख चौरानवे हजार रुपए पर सीजन। फिर इसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी है जैक्सन सिंह, जो कि केरला ब्लास्टर्स से खेलते हैं और इनकी सैलरी है बीस लाख चौवालीस हजार रुपए पर सीजन। फिर इसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी है निखिल राज, जो कि उड़ीसा एफसी में खेलते हैं और ये किक स्टार्ट एफसी से उड़ीसा एफसी में आया है, तो इनकी सैलरी का आंकड़ा मुझे मिल नहीं पाया, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। उसके बाद हमारे आते हैं राहुल केपी, और राहुल केपी केरला ब्लास्टर्स से खेलते हैं और इनकी सैलरी का भी आंकड़ा मुझे नहीं मिल पाया है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। उसके बाद हमारे आते हैं खिलाड़ी लाललंग माविया, जो कि मुंबई सिटी से खेलते हैं और ये पिछले सीजन नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड में थे और इनकी सैलरी है सत्रह लाख छः हजार रुपये पर सीजन। उसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी है सुरेश सिंह, जो कि बेंगलुरु एफसी में खेलते हैं और इनकी सैलरी है अठारह लाख पैंतालीस हजार रुपये पर सीजन। उसके बाद हम चलते हैं स्ट्राइकर्स में, तो आते हैं खिलाड़ी रहीम अली, जो कि चेन्नईयन एफसी में खेलते हैं और इनकी सैलरी है बारह लाख पचास हजार रुपये पर सीजन। फिर उसके बाद हमारे खिलाड़ी आते हैं विक्रम प्रताप सिंह, जो कि मुंबई सिटी में खेलते हैं और इनकी सैलरी है पच्चीस लाख अड़तीस हजार रुपये पर सीजन। फिर इसके बाद हमारे अगले खिलाड़ी आते हैं अनिकेत जाधव, जो कि हैदराबाद एफसी में खेलते हैं और इनकी सैलरी है तैंतीस लाख अस्सी हजार रुपये पर सीजन। फिर इसके बाद हमारे अंतिम खिलाड़ी है रोहित दानू, जो कि हैदराबाद एफसी में खेलते हैं और इनकी सैलरी है सत्ताईस लाख बावन हजार रुपये पर सीजन। तो यही थी हर प्लेयर की सैलरी। कुछ प्लेयर्स की सैलरी मैं नहीं बता पाया हूँ, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, मुझे मिल नहीं पाई क्योंकि उनकी डिटेल्स। और ये जो सैलरी केवल ISL मतलब एक क्लब्स के थ्रू जो सैलरी मिलती है वो है, India टीम या कोई स्पॉन्सर या कोई एडवर्टाइजमेंट, वैसे जो इन प्लेयर्स की अलग इनकम होती है वो इसमें नहीं है, ये केवल क्लब्स की सैलरी है। तो I hope कि आपको इन प्लेयर्स की सैलरी के बारे में जानकारी मिली होगी और ऐसे प्लेयर्स जो ये वीडियो देख रहे होंगे तो उनके लिए I hope कि एक मोटिवेशन का काम करेगी ये वीडियो की एक अच्छी सैलरी मिलती है ताकि वो बहुत हार्ड वर्क करे और आगे चल के वो भी एक प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्ट हासिल करे। और I hope कि India under 23 team AFC qualifiers में बहुत अच्छा प्रदर्शन करे। तो thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।